क्या कभी किसी ने परमेश्वर को देखा है? मेरे ख्याल में ऐसा प्रश्न पूछना आ, उतनी बुद्धिमत्ता वाली बात नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कोई भी व्यक्ति परमेश्वर को देखे और ज़िंदा रहे ये हो ही नहीं सकता। क्योंकि जब हम परमेश्वर की बात करते हैं तो हम एक ऑर्डिनरी मनुष्य की बात नहीं करते हैं। हम एक साधारण मनुष्य की बात नहीं करते हैं। हम एक बड़े शक्तिशाली व्यक्ति की बात नहीं करते हैं। हम एक परमेश्वर, जीवित परमेश्वर के बारे में बात कर रहे हैं जिसको हम देख नहीं सकते। मूसा देखना माँगता था, बाइबल में लिखा हुआ है, लेकिन प्रभु परमेश्वर यहोवा ने कहा ऐसा कोई भी नहीं है कि मुझे देख करके जीवित रहे, क्योंकि वो उसकी कोई सीमा नहीं है। वो पवित्र परमेश्वर है, वो अगम्य परमेश्वर है, वो अनंत परमेश्वर है, और एक सीमित मनुष्य उसको कैसे देख सकता? नहीं देख सकता। मेरे प्रियो, जब भी हम परमेश्वर के बारे में सोचते हैं, और ये शब्द कई बार बाइबल में आया हुआ, परमेश्वर, परमेश्वर, यहोवा, तो हमारे मन में पता नहीं क्या विचार आते हैं, क्या ख्याल आते हैं। आ, मुझे नहीं पता आपके मन में क्या विचार आते हैं। सिर्फ इतना हम जानते हैं कि वचन के अनुसार, बाइबल के अनुसार परमेश्वर आत्मा है, और जो उसकी आराधना करें आत्मा और सच्चाई से करें। लेकिन हम कुछ झलकियाँ देखते हैं उस अद्वैत परमेश्वर के बारे में, उस अपरिवर्तनशील परमेश्वर के बारे में हम देखते हैं, उस अद्वैत परमेश्वर के बारे में कुछ झलकियाँ देखते हैं। आज मैं इसी के बारे में बात करूँगा। और जैसा कि आप इस डायाग्राम में देख रहे हैं, इस पेंटिंग में देख रहे हैं कि जो परमेश्वर है वो महामहिम, सर्वज्ञानी, सर्वव्यापी, सर्वशक्तिमान परमेश्वर, और उसका जो प्रभाव है अनंत काल तक चलता रहता है। मतलब एक, एक चित्र के रूप में दर्शाया गया। और हम देख रहे हैं कि दूसरी तरफ से जो शब्द आया है महिमा, चारों तरफ महिमा लिखा हुआ है, वो परमेश्वर की ओर केंद्रित कर रहा है। अब इसका क्या मतलब है, आज के इस एपिसोड में हम देखेंगे। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं अपने वक्तव्य में, मैं परमेश्वर के वचन से इसी अद्वैत परमेश्वर के बारे में पढ़ना माँगता हूँ, और फिर हम थोड़ा सा उस पर टिप्पणी करेंगे थोड़ा और अच्छी तरह से समझने के लिए। मैं आपके लिए पढ़ूँगा रोमियो की किताब, उसका ग्यारहवां अध्याय, रोमियो उसका ग्यारहवां अध्याय तैतीस से लेकर के छत्तीस पद तक। सुनिए, यहाँ पर हम क्या पढ़ते हैं उस अद्वैत परमेश्वर के बारे में। आहा, परमेश्वर का धन और बुद्धि और ज्ञान क्या ही गंभीर है। उसके विचार कैसे अथाह और उसके मार्ग कैसे अगम हैं। प्रभु की बुद्धि को किसने जाना या कौन उनका सलाहकार बन गया? या किसने पहले उसे कुछ दिया जिसका बदला उसे दिया जाए? क्योंकि उसकी ओर से और उसी के द्वारा और उसी के लिए सब कुछ है, उसकी महिमा युगानुयुग होती रहे। आमीन। यहाँ तक मैं आपके लिए पढ़ा और इस पदों के पढ़ने से शायद आपको थोड़ा सा आइडिया तो मिल गया होगा उस हमारे जीवते परमेश्वर के बारे में जिसकी हम आराधना करते हैं, जिसकी हम सेवा करते हैं, कि वो कौन है और क्या वो गुण अपने में समानता समाता है, है ना। अच्छा, पहली बात हम देखते हैं तैंतीस पद के अनुसार, मैं आपके लिए फिर से पढ़ूँगा। आहा, परमेश्वर का धन, बुद्धि और ज्ञान क्या ही गंभीर है। अब देखिए, धन, धन के बारे में यदि हम विचार करें तो कितना धन की बात करें। अरे साहब, धन तो सब उसी का है, है? पूरी सृष्टि उसी की है, पूरी गैलेक्सी उसी की है, है? पूरे तारागण उसी के। हम पृथ्वी में रहने वाले क्या उसको धन से दे सकते हैं? लेकिन परमेश्वर का धन और उसकी बुद्धि, परमेश्वर ने अपनी बुद्धि से पूरी सृष्टि की रचना की। हाँ जी हाँ। और इसकी, इसी के संबंध में हम पढ़ते हैं उत्पत्ति और उसका पहला अध्याय और दूसरे अध्याय में हम पढ़ते हैं कि किस प्रकार से परमेश्वर ने अपनी बुद्धि से प्रभु यीशु मसीह के द्वारा इस पूरे संसार की, पूरे विश्व की सृष्टि किया, सिर्फ कहने के द्वारा। तो हम देखते हैं उसका, उसका धन और उसकी बुद्धि और उसका ज्ञान है। अगर किसी को बुद्धिमान बनना है ना, तो हम उस बुद्धि के स्रोत के पास आए, और वो बुद्धि का स्रोत कौन है? हमारा जीवता परमेश्वर यहोवा। जी हाँ, जिसकी हम आराधना करते हैं, जिसको हम प्यार करते हैं, जिसको हम पिता करके बुलाते हैं, है ना। तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रियो कि किस रीति से परमेश्वर के गुण को यहाँ पर बताया गया, उसका कोई तुलना नहीं कर सकते हम। अरे साहब, पूरी सृष्टि भी उसके सामने रख दे तो वो तुलना करने के लायक नहीं। क्यों? सृष्टि का करता धरता तो वही है, जैसे कि तीन जो बातें हम कहते हैं ना, सर्वशक्तिमान, सर्वज्ञानी और सर्वव्यापी, सब जगह वो है, सब ज्ञान को अपने में समाता है और सब चीजों को बनाने वाला सर्वशक्तिमान परमेश्वर यहोवा ही है। और वो अनंत काल का है, उसका कोई अंत नहीं है। अब देखिए, हमारा शुरुआत होता है और अंत होता है, सही बात है कि नहीं? हमारा जन्म हुआ और एक दिन हम यहाँ से निकल जाएँगे तो मौत भी है, तो शारीरिक रूप से एक शुरुआत भी है और अंत भी है। लेकिन परमेश्वर की जो बात है वो अनंत है, उसका ना तो शुरुआत है और ना तो उसका अंत है। यही बात हम पढ़ते हैं एक और जगह पर जो मैं आपके लिए पढ़ूँगा, यशायाह उसका 40 अध्याय और 28 पद। यशायाह उसका 40 अध्याय और उसका 8 पद। सुनिए वचन कहता है, क्या कहता है, 40 8 और उसके बाद 28 पद भी देखेंगे। घास तो सूख जाती है और फूल तो मुरझा जाते हैं, परंतु हमारे परमेश्वर का वचन सदैव अटल रहेगा। और 28 को भी देख लें हम इसी के साथ साथ, अनंत काल की जो बात हम कर रहे हैं वो ये है, क्या तुम नहीं जानते, क्या तुमने नहीं सुना? यहोवा जो सनातन परमेश्वर और पृथ्वी भर का सृजनहार है, वह न थकता न श्रमित होता, उसकी बुद्धि अगम है। अरे साहब, कोई तुलना नहीं कर सकते हम। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार से परमेश्वर हमारा सृष्टि करता है, उसका ज्ञान, उसकी बुद्धि, उसका धन हमारे किसी चीज से तुलनात्मक नहीं कर सकते, क्योंकि वो अनंत काल का परमेश्वर है। वापस 11 अध्याय में चलेंगे रोमियो और उसका 11वां अध्याय और फिर 33 पद में हम देखते हैं उसके विचार कैसे अथाह हैं, हम्म, और उसके मार्ग कैसे अगम हैं। उसके विचार, अरे परमेश्वर के विचार तो हम सोच भी नहीं सकते। अनंत काल का विचार, उसका मार्ग अगम, अनंत काल का मार्ग। कितनी खुशी की बात यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो परमेश्वर है, अद्वैत परमेश्वर, अपरिवर्तनशील, जो कभी बदलता नहीं, हमेशा एक सा रहता है, उसकी महिमा आपको और मुझको करना है। जैसे कि मैं तीरों के द्वारा दर्शाया यहाँ पर, चारों तरफ जो महिमा शब्द लिखा है, हमारा प्रत्युत्तर उसके प्रति जो छोटे रूप में हम कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चौंतीस पद देख लेते हम। अच्छा, यहाँ क्या लिखा हुआ है मैं आपके लिए पढ़ लूँ, फिर हम उसके में देखेंगे। प्रभु की बुद्धि को किसने जाना या कौन उसका सलाहकार बन गया? आप अच्छी तरह से जानते हैं कि हर एक को काउंसलर की जरूरत पड़ती है, अच्छे से अच्छे लोगों को काउंसलर की जरूरत पड़ती है, सलाहकार की जरूरत पड़ती है, एडवोकेट की जरूरत पड़ती है। लेकिन परमेश्वर को कौन सलाह देगा भाई? कोई नहीं दे सकता, क्योंकि वह ही खुद उसमें सब कुछ समा गया है, ज्ञान है, बुद्धि है। वो दूसरों को सलाह देता है, वो मुझको सलाह देता है, आपको सलाह देता है। और वो सलाह कैसे दिया? अपने वचन के द्वारा, जो अभी मैंने आपके सामने पढ़ा कि उसका वचन अनंत काल तक रहता है। प्रभु की बुद्धि को हम नहीं जान सकते, बल्कि अगर हमें बुद्धिमान बनना है तो नीति वचन में लिखा हुआ है कि बुद्धिमान की शुरुआत कहाँ से होती है? परमेश्वर को जानने के द्वारा, परमेश्वर पर विश्वास करने के द्वारा, परमेश्वर को अपने जीवन में लाने के द्वारा, परमेश्वर का भय मानने के द्वारा। वो है बुद्धि की शुरुआत। क्यों? क्योंकि भाई उसी ने तो सब कुछ बनाया, तो अब भाई उसी के पास हम आएँगे, हम उसी की सृष्टि है, तो हम उसकी बुद्धि को कैसे जान सकते हैं? बस उसको अपना जीवन दे दीजिए। ये बात यहाँ पर हम देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चौंतीस पद हमने पढ़ा, फिर पैंतीस पद में क्या लिखा हुआ? या किसने पहले उसे कुछ दिया जिसका बदला उसे दिया जाए? क्या हम उसको कुछ दे सकते हैं? <laughs> कुछ भी नहीं दे सकते, क्योंकि जो कुछ हमारा है भाई उसी का है, क्योंकि उसी की तो हम सृष्टि है ना। आप, आप सोचिए, आप सोचिए, हम उसकी सृष्टि है, उसने हमें बनाया, तो हम उसको क्या दे सकते हैं? कुछ भी नहीं दे सकते। हाँ, इतना जरूर है, हम प्रभु परमेश्वर को अपना जीवन दे सकते हैं, प्रभु परमेश्वर को अपना दिल दे सकते हैं, अपने आप को दे सकते हैं, उसको प्यार कर सकते हैं, लेकिन उसके बदले में जो कुछ उसे देना है हम कुछ नहीं दे सकते, क्योंकि सब कुछ उसी का है। अब छत्तीस पद बहुत इंपॉर्टेंट पद है जो मैं आपके लिए पढ़ूँगा। क्या लिखा हुआ है? इसलिए क्यों हम उसको कुछ नहीं दे सकते हैं? मतलब आ, कोई चीज दिल दे सकते हैं लेकिन कोई चीज नहीं दे सकते, क्योंकि छत्तीस पद, क्योंकि उसकी ओर से, उसी के द्वारा और उसी के लिए, तीन चीजें हैं। फिर से सुनिए, क्योंकि उसकी ओर से, उसी के द्वारा और उसी के लिए सब कुछ है। उसकी ओर से सब कुछ है, उसी के द्वारा सब कुछ है और उसी के लिए सब कुछ है। क्या बढ़िया यहाँ पर पौलुस ने यहाँ पर लेख लिखा जो पवित्र आत्मा से अगुवाई लेकर के, पवित्र आत्मा की गहराई में होकर के उसने लिखा, जो कुछ भी है, जो कुछ भी है, सब कुछ सब कुछ, देखा अनदेखा जो भी है, ये सब उसकी ओर से, उसकी ओर से कहने का मतलब है परमेश्वर की ओर से। जो कुछ सब कुछ है उसी के द्वारा सब कुछ बनाया गया और उसी के लिए बनाया गया, परमेश्वर के लिए ही बनाया गया। आप और मैं या सृष्टि जो कुछ भी है, हम उसी के लिए बनाए गए। अब देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब उत्पत्ति की पहले अध्याय में पढ़ते हम कि परमेश्वर ने कहा ये हो जा, वो हो गया, उजाला हो, उजाला हो गया, पेड़ पौधे हो गए, पेड़ पौधे हो गए, बोलने के द्वारा। लेकिन जब मनुष्य को बनाने की बारी आई तो उसने टाइम लिया, उसने मिट्टी का पुतला बनाया और फिर उसमें उसके नथनों में जीवन का सांस फूंक दिया। तो हम देखते हैं ये जो मनुष्य जो है वो स्पेशल क्रिएशन है, स्पेशल सृष्टि है। और दूसरी सृष्टि भी है, एनिमल्स जो है, पेड़, पक्षी, जानवर और तारागण, गैलेक्सी, पृथ्वी और जो भी पहाड़, नदी, ये तो क्रिएशन है, प्रभु का क्रिएशन है, सृष्टि है। लेकिन हम और आप जो जीवित प्राणी है, मनुष्य जाति, वो स्पेशल है, क्योंकि उसने स्पेशल रीति से आपको और मुझको बनाया, वो भी उसी के द्वारा है और उसकी ओर से है और उसी के लिए है हम लोग। तो अब आपका मेरा कर्तव्य क्या हो जाता? यहाँ लिखा हुआ आखिरी में, छत्तीस पद के आखिर में, उसकी महिमा युगान युग होती रहे। किसकी महिमा? परमेश्वर की महिमा, त्रिएक परमेश्वर की महिमा, जिसमें हम देखते हैं पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा, ये तीनों एक है और इसमें उसी की महिमा हो। आप और मैं जो सृष्टि स्पेशल, जो विशेष जो सृष्टि है, हमारा कर्तव्य है कि हम अपने जीवन के द्वारा, अपनी बातों के द्वारा, अपनी आराधना के द्वारा, प्रार्थना के द्वारा, हमारे विचारों के द्वारा, जो हम सोचते हैं, है ना, पवित्र बातें सोचना, पवित्र बातें करना, हम उस, उस उसके लिए क्या लाते हैं? महिमा लाते हैं, उसकी महिमा लाते हैं। अब देखिए, आकाशगण किसकी महिमा कर रहा है? परमेश्वर की महिमा कर रहा है। ये चिड़िया जो सवेरे उठ करके भैया जगा देती है चार पांच बजे, चुई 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 चुई, हम लोग जग जाते हैं। अरे साहब, वो सवेरे से शुरू उनका प्रभु की स्तुति गान है ना, और रात में जा करके छह बजे शाम को अपने सात बजे आराम से घोंसलों में चले जाते हैं। क्या हम सीखते? जब ये सृष्टि उसकी महिमा करती है तो आप और मैं क्यों नहीं उसकी महिमा कर सकते? जी हाँ, कैसे करें महिमा? आराधना के द्वारा, स्तुति के द्वारा, वचन पढ़ने के द्वारा, दूसरों को अच्छे व्यवहारों को दिखाने के द्वारा, प्रेम के द्वारा, सहायता करने के द्वारा, जी हाँ, अपने सोचने के द्वारा, अपने विचार जो हमारे विचार जो आते हैं, पवित्र विचार आए, अच्छे विचार आए, सकारात्मक विचार आए, जिससे परमेश्वर के नाम की महिमा हो। जैसे प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? तुम पृथ्वी के नमक हो, तुम जगत की ज्योति हो, और तुम्हारे स्वाद से, तुम्हारे प्रकाश से दूसरों को प्रकाश मिले और लोग तुम्हारे भले कामों को देख करके किसकी प्रशंसा करें? परमेश्वर की प्रशंसा करें। हाँ, हमारे पिता की। तो मेरे प्रियो, जो परमेश्वर ने हमें बनाया, सृष्टिकर्ता, अनंत काल का अद्वैत महामहिम परमेश्वर, जिसके बारे में हमने थोड़ा सा झलकियां दिया यहां पर, वो हम अपने जीवन के द्वारा उसकी महिमा करें। एक पद मैं आपके लिए जरूर पढ़ना मांगता हूं, वो पाया जाता है यशायाह उसका बयालीस अध्याय और आठ पद। यशायाह उसका बयालीस अध्याय और आठ पद। मैं यहोवा हूं, मेरा नाम यही है, मैं अपनी महिमा दूसरों को न दूंगा, और जो स्तुति मेरे योग्य है वह खुदी हुई मूर्तों को न दूंगा। मेरे मित्रों, मेरे भाई बहनों, आइए हम गीतों के द्वारा, स्तुति के द्वारा, प्रार्थना के द्वारा प्रभु परमेश्वर की महिमा करें। हम्म? और मेरी तो ये आशा है कि जो लोग सुन रहे हैं वचन, उन्होंने प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दे दिया है। अगर नहीं दिया है तो आप दे सकते हैं, ये तो है। इससे पहले कि हम परमेश्वर की महिमा करें, हम पहले उनके बेटे बेटी तो बन जाएं, है ना। और वो कैसे बनते हैं? प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करने के द्वारा, पश्चाताप करने के द्वारा, अपने पापों से फिरने के द्वारा और प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने के द्वारा। फिर हम उसकी महिमा अपने जीवन में, अपने कामों के द्वारा हम ला सकते हैं। और परमेश्वर यही चाहता है कि हम उसकी महिमा करें। अंत में मैं फिर से वो भाग पढ़ना मांगता हूं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भाग है, जो मैंने शुरुआत में आपके लिए पढ़ा था।
रोमियो उसका ग्यारह अध्याय और तैतीस पद से छत्तीस पद सुनिए। आहा, परमेश्वर का धन और बुद्धि और ज्ञान क्या ही गंभीर है, है कितने गहरे हैं। उसके विचार कैसे अथाह और उसके मार्ग कैसे अगम है। प्रभु की बुद्धि को किसने जाना, या कौन उनका सलाहकार बन गया है, या किसने पहले उसे कुछ दिया है जिसका बदला उसे दिया जाए? क्योंकि उसकी ओर से और उसी के द्वारा और उसी के लिए सब कुछ है, उसकी महिमा युगानुयुग होती रहे। मेरे प्रिय भाई बहनों, आज जो मैंने आपके सामने वचन शेयर किया, उस अद्वैत परमेश्वर की महिमा हम अपने जीवन में, अपनी बातों के द्वारा, अपने जीवन के द्वारा, आराधना के द्वारा, स्तुति गान के द्वारा उसकी महिमा हम करते रहें। और परमेश्वर आपको और इसमें क्या देगा? आशीष देगा। जब हम उसकी महिमा करेंगे ना, तो उल्टा वो हमें क्या करेगा? आशीषित करेगा। सो आइए हम वही करें जो वो हमसे चाहता है।